तो माय डियर स्टूडेंट, आज की इस वीडियो में कवर करेंगे बीए 3rd सेमेस्टर के होम साइंस यानी गृह विज्ञान के पूरे के पूरे सिलेबस और मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स के बारे में। तो जो भी हमारी छात्राएँ हैं जिनका पेपर आने वाले दिनों में होम साइंस यानी गृह विज्ञान का है, उनको ये वीडियो कंप्लीट ज़रूर देखनी चाहिए। उनको इससे बहुत ही ज़्यादा हेल्प मिलेगी। आपको पता चलेगा जो आपकी जब भी आपकी परीक्षा होगी उसमें जो क्वेश्चन आएंगे, ठीक है, जो क्वेश्चन पूछे जाएंगे वो कहाँ से आएंगे, वो मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स और सिलेबस से पूछे जाते हैं। तो यदि आपको पहले से सिलेबस के बारे में और इंपॉर्टेंट टॉपिक्स के बारे में जानकारी रहेगी तो जब परीक्षा देने जाएंगे तो आपको समस्याएं नहीं आएंगी, क्योंकि जब आप प्रश्न देखेंगे ना तो समझ जाएंगे कि ये तो हमने टॉपिक्स में पढ़ रखा था, वहीं से आए हैं, ठीक है। तो जैसे कि बीए फर्स्ट सेमेस्टर में दूसरी, दूसरा चीज़ आएगा होम साइंस में, सेकेंड सेमेस्टर में दूसरा आया था होम साइंस में क्वेश्चन, दूसरे आएंगे। जब बीए 3rd सेमेस्टर में आप गए तो इसमें दूसरी तरीके के क्वेश्चन पूछे जाएंगे जो कि आपको हम आगे बताने वाले हैं। तो ये पूरा का पूरा सिलेबस आठ यूनिट यानी कि आठ, आठ चैप्टर में डिवाइड है और ये पूरा का पूरा इंग्लिश में है। आप अच्छे समझ सकें, हम आपको अच्छे समझा सकें, इसलिए पूरे पूरे सिलेबस को, टॉपिक्स को मैंने हिंदी में कन्वर्ट कर लिया है। तो चलिए हम आपको हिंदी को ले चलते हैं, ठीक है। तो पहला यूनिट है ये, ऊपर जो इंग्लिश में है पूरा पूरा सिलेबस, अ, इसी को मैंने हिंदी में कन्वर्ट कर लिया। और ये आठ यूनिट हैं, यानी कि आठ ही यूनिट से संबंधित क्वेश्चन पूछे जाएंगे, आठ यूनिट से संबंधित ही प्रश्न आएंगे चैप्टर पे, अलग कहीं से कुछ भी नहीं आएगा। तो यदि आप, आ, आप इन आठ यूनिट के बारे में जानकारी ले लेते हैं, जानकारी हो जाती है, तो बस आपकी सफलता पक्की हो जाएगी। तो फर्स्ट यूनिट में कौन से इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं जहाँ से प्रश्न बनेंगे उनको सुनिए, फिर सेकेंड, फिर थर्ड, इसी तरह आठ यूनिट कवर करेंगे। तो पहला यूनिट है भोजन योजना, यानी कि भोजन, अ, फूड की प्लानिंग करना, जिसमें कि भोजन की परिभाषा आ जाएगा, भोजन, अ, का महत्व क्या है, भोजन को प्रभावित करने वाले कारक कौन-कौन से एलिमेंट्स जिनको बोलते हैं, ठीक है। संतुलित आहार क्या है, यानी कि एक परफेक्ट आहार जिसको आप लोग बोलते हैं भोजन, उसके बारे में लिखना है। तो यहाँ से प्रश्न बनेंगे, ध्यान से सुनेंगे। फर्स्ट यूनिट से क्वेश्चन बनेंगे कि भोजन योजना की परिभाषा दीजिए, भोजन का महत्व बताइए, ठीक है, भोजन को प्रभावित करने वाले कारक बताइए, और संतुलित आहार क्या है, संतुलित आहार के उदाहरण दीजिए, संतुलित आहार की परिभाषा दीजिए। तो ये टॉपिक्स हैं जो फर्स्ट यूनिट से संबंधित प्रश्न, अ, बनेंगे, फर्स्ट यूनिट से संबंधित, ठीक है। तो इनको ध्यान रखना है, एक और दो तीन चार, ठीक है। आरडी के बारे में भी कभी-कभी आ जाता है, तो आरडी के बारे में जान लेते हैं। तो आरडीए का पूरा नाम होता आर से होता है रिकमेंडेड, ठीक है, डी से होता है डाइट, जिसको डाइटरी बोला जाता है, ठीक है, डाइटरी, और ए से होता है, ठीक है, अलाउंस। तो रिकमेंडेड डायरेक्टरी अलाउंस, ठीक है, जिसको बोलते हैं हिंदी में, इसका मतलब हिंदी में होता है, ध्यान से सुन लीजिएगा, आ, अनुशासित आहार भत्ता, ठीक है। तो अनुशासित आहार भत्ता से संबंधित एक आधा क्वेश्चन देखने को मिल सकता है। सेकेंड यूनिट में आपको देखने को मिलेगा शैशवावस्था और बचपन के दौरान पोषण, अ, की आवश्यकता, आरडी और आहार योजना के बारे में बताइए। यानी कि सेकेंड यूनिट में आपको शैशवावस्था और बचपन के दौरान क्या खाना चाहिए, क्या नहीं खाना चाहिए, कैसे पोषण किया जाता है, ठीक है, क्या पोषण की आवश्यकता होती है शैशवावस्था में, ठीक है, उसके बारे में लिखना है। और आहार योजना यानी कि शैशवावस्था में भोजन के लिए किस प्रकार प्लानिंग होती है, आहार योजना किस प्रकार होता है, ठीक है। और साथ साथ में आर आर डी ए जिसको मैंने आपको बताया, ठीक है, अनुशासित अनुशासित आहार भत्ता, ठीक है, तो अनुशासित आहार भत्ता भत्ता और आहार योजना, मतलब कि शुरुआत में जब बच्चा होता है, मतलब कि शैशवावस्था में, ठीक है, शैशवावस्था और बचपन में आपको कैसा बच्चे को पोषण व्यवस्था मतलब कि बच्चों को देना चाहिए, ठीक है। शैशवावस्था बच्चों की उम्र होती है जैसे वो पैदा होता है जब तक एक साल से ज़्यादा का नहीं हो जाता, एक साल के अंदर का ही रहता है, ठीक है, तो उसको शैशवावस्था कहा जाता है। तो उस समय उसको किस प्रकार का भोजन, किस प्रकार का पोषण दिया जाता है, तो इस प्रकार प्रश्न पूछे जाएंगे। यूनिट नंबर थर्ड में आपको देखने को मिलेगा किशोरावस्था। किशोरावस्था आप जानते हैं वयस्कता और वृद्धा के दौरान पोषण, मतलब कि अगर कोई किशोरावस्था का है तो उसको किस प्रकार का भोजन मिलना चाहिए, उसका पोषण जो शरीर मांगता है किस प्रकार का पोषण उसको मिलना चाहिए, वृद्धा अवस्था के दौरान किस प्रकार का पोषण मिलना चाहिए, ठीक है, और उसको किस प्रकार का खाना मिलना चाहिए, ठीक, किस प्रकार की पोषण की आवश्यकता होती है किशोरावस्था में और वृद्धावस्था में और वयस्क जब जो इंसान होता है उस अवस्था में, ठीक है। तो आपको इस प्रकार के प्रश्न देखने को मिलेंगे। तो फिर से सुन लीजिए, किशोरावस्था में किस प्रकार का पोषण या फिर किस प्रकार के पोषण की आवश्यकता पड़ती है, और किशोरावस्था में आहार योजना क्या है, ठीक है। फिर वयस्कता, वयस्कता में आहार की आवश्यकता मतलब कि आहार योजना कैसी होती है, पोषण की आवश्यकता कैसी होती है। इसी तरह वृद्धावस्था में पोषण की कैसी ज़रूरत होती है, पोषण मतलब कि वृद्धावस्था के दौरान पोषण किस प्रकार का होना चाहिए, क्या आवश्यकता होती है, और पोषण योजना क्या मतलब कि आहार योजना क्या है जो खाते हैं, ठीक है, तो इसका प्लानिंग कैसी होती है। तो इन सभी से संबंधित प्रश्न पूछे जाएंगे, ठीक है। यूनिट नंबर थर्ड में किशोरा, वयस्क और वृद्धा ध्यान रखेंगे। अब unit number fourth, unit number fourth में आपको गर्भावस्था और स्तनपान की विशेष स्थिति के दौरान पोषण, यानी कि जब कोई भी महिला प्रेग्नेंट रहती है, उसके पेट में बच्चा रहता है, तो उस समय और जब बच्चा हो जाता है स्तनपान यानी कि जब बच्चे को दूध पिलाया जाता है तो उस दौरान किस प्रकार का गर्भावस्था महिला को, और जब बच्चा हो जाता है, ठीक है, जब स्तनपान यानी बच्चा बच्चों को दूध पिलाती है तो उस दौरान कौन से या फिर किस प्रकार के पोषण की आवश्यकता पड़ती है उनको, ठीक है, उसके बारे में लिखना है। उसके बाद आरडीए जिसको मैंने आपको बता रखा, आरडीए क्या है और आहार योजना, आरडीए के बारे में मैंने भी आपको बता ही दिया, रिकमेंडेड डायरेक्ट, ठीक है, डाइटरी, ठीक है, डाइट, डाइट होता है लेकिन डाइटरी बोला जाता है क्योंकि इसको वहाँ पर डाइट का जो मतलब होता है वो मतलब कि जो आप लोग नॉर्मली किसी भी चीज़ को खाते हैं, ठीक है, डाइट पे रहते हैं, और और लेकिन यहाँ पर डाइटरी बोला गया है तो आई रिकमेंडेड डाइटरी अलाउंस और आहार योजना, ठीक है। तो ये आपको यहाँ पर लिखना पड़ेगा कि गर्भावस्था के दौरान किस प्रकार की भोजन की आवश्यकता होती है और किस प्रकार के पोषण की आवश्यकता होती है और स्तनपान के दौरान किस प्रकार के पोषण और किस प्रकार के आहार योजना की आवश्यकता होती है। यूनिट नंबर फोर्थ में यहाँ से क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। अब यूनिट नंबर, ये सब जानकारी होनी चाहिए आपको, ठीक है। यूनिट नंबर फाइव में आपको मध्य बचपन के वर्ष, मध्य बाल्यावस्था के विकासात्मक कार्यों विशेषताएं बताइए। मतलब कि मध्य बचपन के वर्ष मतलब जब बच्चा छोटा रहता है, ठीक है, तो बाल्यावस्था में उसके विकास, भाई दिन प्रतिदिन बच्चे का विकास होता है तो विकास के लिए क्या ज़रूरी है और क्या विशेष हो, विशेष चीज़ है जिससे उसका विकास हो सके, ठीक है, उसके कार्य बताइए, विशेषताएँ बताइए, क्या विशेष होना चाहिए ताकि बल, जो बाल्यावस्था में बच्चा उसका विकास हो सके, ठीक है, विकासात्मक के कार्य और विशेषताएं बताना है। शारीरिक और मोटा, जिसको मोटापा बोला जाता है, शारीरिक और मोटर विकास है, लेकिन यहाँ पर मोटापा, ठीक है, तो ये क्वेश्चन बहुत कम आएगा यहाँ पे, ठीक है, इसको नोट कर सकते हैं। सामाजिक एवं भावनात्मक विकास क्या इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सामाजिक और भावनात्मक विकास में डिफरेंस बताइए, सामाजिक व भावनात्मक विकास क्या है, ऐसा क्वेश्चन हो सकता है। संज्ञानात्मक विकास क्या है, भाषा विकास क्या है, यानी कि जैसे जैसे बच्चा बड़ा होता है, बच्चा बढ़ता है, जैसे कि छोटा रहता है बोल नहीं पाता, धीरे धीरे वो अपनी भाषा में बोलता, फिर बड़ा होने लगता है तो और अच्छे से बोलने लगता है। तो उसी तरह भाषा का विकास दिन प्रतिदिन जैसे बच्चा बढ़ता है उसका विकास होता है, वैसे वैसे वो बोलना शुरू करता है। तो यहाँ से प्रश्न आ जाएंगे, भाषा विकास के बारे में बताइए। अब यूनिट नंबर हम सिक्स में आ जाएंगे। यूनिट नंबर सिक्स में आपको यौन और किशोरावस्था से संबंधित क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। विकास कार्य और विशेषताएं, यानी कि जब बच्चे का विकास होता है, ठीक है, तो उसके कुछ आ, उस जब विकास होता है तो विकास के कुछ कार्य जो हैं वो डिफरेंट हो जाते हैं, ठीक है, और जब विकास होता है तो उसमें कुछ विशेष अलग चीज़ दिखने लगती है, ठीक है, तो उसके बारे में लिखना है। महत्वपूर्ण शारीरिक और हार्मोन परिवर्तन, यानी कि जब बच्चा बड़ा हो, जब भी लड़की हो लड़का हो, जो भी बड़ा होता है, किशोरावस्था में आता है, ठीक है, तो क्या होता है कि उसके शरीर में बहुत सारे डिफरेंसेस देखने को मिलते हैं, ठीक है। तो शरीर में विकास होता है, बच जो लड़के रहते हैं उनके कंधे चौड़े होने लगते हैं, मूँछ हल्के हल्के आने लगते हैं, सीने पे बाल उगने थोड़े थोड़े उगने लगते हैं, ठीक है, और कुछ हार्मोनल परिवर्तन भी होते हैं। सेम इसी तरह महिलाओं लड़कियों में भी होता है, उनके स्तनपान में वृद्धि होती है, ठीक ठीक, और उनके भी थोड़े मतलब कि अलग कुछ आ, उनके कुछ हार्मोनल परिवर्तन होते हैं, जैसे कि पीरियड्स आना, ठीक है। तो ये सब चीज़ें होती हैं, परिवर्तन होता है पहले फिर, ठीक है। तो इस प्रकार आपको प्रश्न देखने को मिलेंगे इसमें। उसके बाद स्वयं और पहचान, पहचान और व्यक्तित्व को प्रभावित करने वाले कारक, हालांकि यहाँ से क्वेश्चन नहीं आएगा, इग्नोर कर सकते हैं। परिवार और सहकर्मी संबंध, समस्याएं, नशीली दवाओं और शराब का जो यूज करते हैं उसके क्या नुकसान है, उसके बारे में क्वेश्चन देखने को मिल सकता है, ठीक है। यूनिट नंबर सेवन में आपको किशोरावस्था के दौरान संज्ञानात्मक, भाषाई और नैतिक विकास, यानी जब किशोरावस्था में कोई लड़की या लड़का आता तो उसके दौरान बहुत सारे उसमें बदलाव आते हैं, बहुत सारे विकास भी होते हैं, जैसे कि भाषा में बहुत सारे चेंजेस आते हैं। और नैतिक यानी कि जो जिस भी समाज में रहता है, जिस भी रीति रिवाज कल्चर में रहता है, तो उसमें भी, जिस माहौल में रहता है तो उसमें भी परिवर्तन आता है, ठीक है। तो ये आपको लिखना पड़ेगा किशोरावस्था के दौरान जो भाषाई और नैतिक विकास होता है उसमें, ठीक है। उसके बाद अगला पॉइंट है संज्ञानात्मक विकास पर परिपेक्ष विकास लिखिए, ये इग्नोर कर सकते हैं। बुद्धि और रचनात्मक, किशोरा भाषा, नैतिक भाषा, इसमें डिफरेंस आता है। जब बुद्धि यानी कि जब बच्चा समझदार होने लगता है तो उसमें बहुत सारी रचनात्मक अंतर आते हैं, जैसे कि किशोर की भाषा में परिवर्तन आता है और किसी जो नैतिक होता है, नैतिकता, ठीक है, उसमें भी बदलाव आता है, ठीक है, कुछ अलग ऐड हो जाता है किशोर भाषा में, यानी कि जब बच्चा बड़ा होता है, लड़की हो लड़का, तो उसके भाषा में परिवर्तन आता है और उसके माहौल में, रीति रिवाज में भी परिवर्तन आता है, जिस हिसाब से रहता है, जिस हिसाब से माहौल रहता है, वो उसी में ढलने लगता है। ओके, अब यूनिट नंबर फोर्थ में आपको वयस्कता का परिचय, मतलब कि जब इंसान लड़की हो लड़का हो मेच्योर हो जाता है, यानी कि परफेक्ट हो जाता है, उससे संबंधित क्वेश्चन आएंगे, ठीक है। आपको लिखना पड़ेगा वयस्कता का परिचय, ठीक है, किशोरावस्था में वयस्कता का संक्रमण, वयस्कता के विकासात्मक कार्य, युवा वयस्कता से शारीरिक और शारीरिक परिवर्तन, देर से वयस्क होने तक जिम्मेदारियां और समायोजन, शैक्षणिक, व्यावसायिक, वैवाहिक और पैतृत्व, मतलब कि भाई बच्चा बड़ा होता है, बड़ा होने के बाद वो शिक्षा ग्रहण करता है। देखिए ध्यान सुनेंगे, जब बच्चा बड़ा होता है तो उसको शिक्षा दी जाती है और साथ साथ में उसके पास जिम्मेदारियाँ आती हैं, व्यवसाय कोई बिजनेस करता है, फिर उसकी शादी हो जाती है और फिर वो पिता बनता है। तो इन सब कंप्लीट जो प्रोसेस होते हैं कि इंसान के जीवन के, उसके बारे में कुछ पॉइंट है जिनको बारे में लिखना है। तो भाई पढ़ेगा, फिर जिम्मेदारियाँ कुछ आएंगी, फिर वो मतलब कि नौकरी या फिर जॉब या फिर बिजनेस करेगा, फिर शादी करेगा, फिर वो एक दिन मतलब कि पेरेंट्स बन जाएगा। तो ये जो कंप्लीट प्रोसेस है, इन्हीं से संबंधित प्रश्न देखने को मिलेंगे। तो ये रहा पूरा का पूरा यूनिट नंबर आठ।
और इन्हीं आठ यूनिट से संबंधित क्वेश्चन पूछे जाएंगे, इससे बाहर का कुछ भी नहीं आएगा। दो से तीन बार वीडियो देख लीजिएगा, उम्मीद मुझे पूरी है कि आपको समझ में आ जाएगा। ठीक है, अगर अभी से आप तैयारी करेंगे तो इन टॉपिक्स को इंटरनेट पर सर्च करके इनका उत्तर तैयार कर सकते हैं। बाकी जल्द ही हमारी क्वेश्चन आंसर वाली वीडियो आएगी जिसमें होम साइंस के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होंगे और उसका आंसर होगा विथ पीडीएफ होगा और नोट्स भी आपको मिलेगा। ठीक है, तो ये आपका अपना ही चैनल success2u, तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। मिलते हैं एक और नई वीडियो में। जय हिंद।